हलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे आप लोग आई हो कि आप बहतर तरीके से अपना पढ़ाई कर रहे होंगे आप बहुत ही अच्छे होंगे हम लोग इस चैनल पे 32 येर नीट के सलूशन अप्लोड कर रहे थे बट मैं अप्लोड नहीं कर पाया था बच्चों मैं इलेक्टो इ आई सिउ में भी रहा उसके बाद डिस्चार्ज होने के बाद आपको तीन चार महीने आपको सजेशन दिया जाता है कि आप रेस्ट कीजिए बहुत सारे इसके साइड इफेक्ट है बच्चों कोरोना होना और हॉस्पिटल के आने के बाद सीरियस प्रेसेंट को इतने ज्या कैसे हो गया था तो आपको पता ही निचलेगा आपको कहां ओगया कैसे हो गया बट अनफर्शनेटली मैंने सामने बहुत सारे लोगों को मरते हुए देखा वही दवाई सब को दी जाती थी वही दवाई मुझे भी दे जाती थी मैं बच गया कैंकि मेरा जो बचने पैक्डी और करने हैं तो वह जो माइंट सेट है हमारे लिए नहीं देना क्रियेट हुआ है वह माइंट सेट ही मदला बचाने में हेल्प किया क्यों कि बहुत ही ज़ादा दवाइता रहती हैं बहुत सारी चीजि़ों की वज़े से मर रहे थे लोग अपनों के छोड़ देते थी थोड़ी बट उनकी जो फोविया जो जो फोविया थी जो डर था उसकी वज़े से लोग ज्यादा मेरे हिसाब से वह रही थी जो मैं अपने बहुत करीब देखा बहुत करीब होके देखा तो कहने का मतभ़े है कि अगर आम नीट और जै जो भी तैयारी कर जो पड़ रहे किसी दी चीज को एचीव करने के लिए तो फाइनली मैं उन वीवर्स और सब्सक्राइबर्स को बहुत थैंक यू बोलता हूं दन्यवाद देता हूं जो इतने लंबे टाइम से में कोई वीडियो अफ्लोड नहीं किया फिर भी मेरे साथ जुड़े हैं और यह जुड़े र और अगर आपको कोई दिक्कत होता है किसी कॉंसेप्ट में तो आप कमेंट बाक्स में कमेंट कीजिए मैं आपकी कमेंट को जरूर रिप्लाइग दिरूंगा तो थैंक यू टेक केयर बैबै